दिल्ली पहुँचने के बाद मेरा मन करता था कि आपसे भी कुछ समवात करूँ आज सुप्रीम कौट ने एक ऐसे महत्वपून मामले पर फैसला सुनाया है जिसके पीशे सैंकडो वर्षों का एक दिर्ग कालिन इतिहास है पूरे देश की ये इच्छा थी कि इस मामले की अदालत में हर रोज सुनवाई हो जो हुई और आज मिलने आ चुका है दसकों तक चली न्याय प्रक्रिया और उस पूरी प्रक्रिया का अब समापन हुआ है साथियों पूरी दुनिया ये तो मानती ही है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्रिक देश है आज दुनिया ने ये भी जान लिया है कि भारत का लोकतंत्र कितना जीवन्त है और कितना मजबूत है फैसला आने के बाद जिस प्रकार हर वर्ग ने हर समुदाय ने हर पंध के लोगों ने पूरे देश ने खुले दिल से इसे स्विकार किया है वो भारत की पुरातन संस्कृती परंपराव और सद्भाव के भावना को प्रतिमिबित करता है बाई और भेनो भारत जिसके लिए जाना जाता है और हम इस बात का गर्व से उलेग भी करते हैं विवीतता में एकता विवीतता में एकता आज यह मंत्र अपनी पुरुनता के साथ खिला हुआ नजर आता है गर्व होता है हजारों साल बाद भी किसी को विवीतता में एकता भारत के इस प्राण तत्व को समझना होगा तो वो आज के एतियासिक देन का आज की घटना का जरूर उलेक करेगा और ये घटना इतिहास के पन्नों से उठावी नहीं है सवासो करोर देशवासी खुद आज एक नया इतिहास रच रहे हैं इतिहास के अंदर एक नया स्वर्णिम पृष्ट जोड रहे हैं साथियों भारत की नयाए पालिका के इतिहास में भी आज का ये दिन एक स्वर्णिम अध्याई की तरह है इस विशे पर सुनवाई के दवरान सुप्रीम कौट ने सब को सुना बहुत धैरियस हैं सुना और पुरे देश के लिए खुशी की बात है कि फैसला सर्वसम्मती से आया एक नागरी के नाते हम सब जानते हैं परिवार में भी छोटा मसला सुलजाना हो तो कितनी दिक्कत होती है ये कारिया सरल नहीं है सुप्रीम कौट ने इस फैसले के पीशे द्रड इच्छा शक्ति के दर्शन कराए है और इसलिए देश के न्यायाधिश न्यायालय और हमारी न्याय प्रणाली आज विशेस रुपसे अभिनन्दन के अधिकारी है साथियों आज नव नवंबर है नव नवंबर ही वो तारी थी जब बरलीन की दिवार गीरी थी दो विप्रित धाराओं ने एक जुठ होकर नया संकल्प लिया था आज नव नवंबर को करतारपूर साहिब करिडोर की शुरुवात हुई है इसमें भारत का भी सयोग रहा है पाकिस्तान का भी आज अयोध्या पर फैसले के साथ ही नव नवंबर की ये तारीक हमें साथ रहकर आगे बढ़ने की सीख भी दे रही है आज के दिन का संदेश जोडने का है जूडने का है और मिलकर जीने का है इस विशे को इन सारी बातों को लेकर कहीं भी कभी भी किसी के मन में कोई कटूता रही हो तो आज उसे तिलांजली देने का भी दिन है नए भारत में भाय, कटूता, नकारात्मक्ता का कोई स्थान नहीं होना चाहिए साथियों सरवच्च न्यायले के आज के फैसले ने देश को ये संदेश भी दिया है कि कटीन से कटीन मसले का हल सम्विधान के दाएरे में ही आता है हमें इस फैसले से सीख लेनी चाहिए कि बले ही कुछ समय लगे लेकिन फिर भी धैर ये बना कर रखना ही सर्वोचीत है हर परिस्तिति में भारत के सम्विधान भारत की न्याईक प्रनाली ये हमारी महान परंपरा उस पर हमारा विश्वास अडीज रहे ये भावत महत्वपून है साथियों सर्वोच अडालत का ये फैसला हमारे लिए एक नया सवेरा लेकर के आया है इस विवात का भलेई कई पीडियों पर असर पड़ा हो लेकिन इस फैसले के बात हमें ये संकल्प करना होगा कि अब नई पीडि नए सरे से न्यू इंडिया के निर्माण में जुटेगी आईए एक नई शुरुवात करते हैं अब नए भारत का निर्माण करते हैं हमें अपना विश्वास और विकास इस बात से तै करना है कि मेरे साथ चलने वाला कहीं पीशे तो नहीं छुट रहा हमें सब को साथ लेकर सबका विकास करते हुए सबका विश्वास हासिल करते हुए आगे ही आगे बढ़ते ही जाना है साथियों राम मंदिर के निर्माण का फैसला सुप्रिम कोट ने दे दिया है अब देश के हर नागरिक पर राष्ट निर्मान की जबाबदारी और बढ़ गई है इसके साथ ही एगनागरिक के तौर पर हम सभी के लिए देश की न्याईक प्रक्रिया का पानन करना नियम काईदों का सम्मान करना ये दाईत्व भी पहले से अधिक बढ़ गया है अब समाज के नाते हर भारतिय को अपने कर्तव्य, अपने दाईत्व को प्रात्वीक्ता देते हुए काम करना हमारे लिए उजवल भविश के लिए बहुत अनिवार्य है हमारे बीच का सवहार्थ हमारी एक्ता हमारी शांती हमारा सदभाव हमारा सने देश के विकास के लिए बहुत महत्पपून है हमें भविश्ची और देखना है भविश्च के भारत के लिए काम करते रहना है भारत के सामने चुनोतियां और भी है लक्ष और भी है मंजीलें और भी है हर भारतिय साथ मिलकर साथ चलकर ही इन लक्षों को प्राप्त करेगा मंजीलों तक पहुँचेगा फिर एक बार आज नव नौंबर के इस महत्पून दीन को याद करते हुए आगे बन दे का संक्रप लेते हुए आप सब को आने वाले तेवहारों की कल इत का बड़ा पवित्र तेवहार है उसके लिए भी बहुत बहुत शुप कामनाई देता हूँ धन्यवार